हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel students life में। तो जैसा कि आपने थंबनेल में देखा, आज की इस वीडियो में हम लोग यह जानेंगे कि 10th के बाद हम क्या करें, और साथ ही हम आज की इस वीडियो में यह भी जानेंगे कि जो भी Subject हम 11th में लेके पढ़ना चाहते हैं तो हम कितने नंबर उस Subject में लाएं कि हम 11th में उस Subject को ले सकते हैं। क्योंकि कई सारे स्टूडेंट्स का इस पर कमेंट्स आ रहा था और उनका कहना था कि सर इस पर एक वीडियो बनाइए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हम सबसे पहले बात करेंगे कि 10th के बाद हम क्या करें। तो हमारे पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं, जैसे 10th के बाद आप कॉमर्स लेके पढ़ सकते हैं, आर्ट्स लेके पढ़ सकते हैं, या फिर साइंस लेके पढ़ सकते हैं। ये आप आगे 11th में अगर पढ़ाई करना चाहते हैं तो ये आप कर सकते हैं, या फिर अगर आप इलेक्ट्रॉनिक के क्षेत्र में जाना चाहते हैं तो आप ITI कर सकते हैं, या फिर आप डिप्लोमा पॉलिटेक्निक आप वो कर सकते हैं। तो आपके पास ऑप्शंस बहुत सारे हैं। जो भी चीज़ आपको बहुत ही अच्छी लगती होगी, जिसमें आपका रुचि होगा, आप वो चीज़ ज़रूर ले। अगर आपको कॉमर्स पढ़ना अच्छा लगता है तो आप कॉमर्स ले, साइंस पढ़ना अच्छा लगता है तो साइंस ले, आर्ट्स पढ़ना अच्छा लगता है जिसमें आपका ज्योग्राफी, हिस्ट्री ये सब शामिल है, इंग्लिश भी उसी में शामिल है, तो अगर आपको आर्ट्स पढ़ना अच्छा है तो आप वो ले सकते हैं। ठीक है, अभी मैं आप लोगों को सारा Subject ही बताऊंगा कि कौन से Subject में क्या आता है। ठीक है, तो पहले हम यहाँ पे जो है आर्ट्स का बात करते हैं। आर्ट्स में हम लोग का जो SST में जितने भी सब्जेक्ट्स आते हैं, चाहे वो हिस्ट्री हो, चाहे सिविक्स हो, चाहे इकोनॉमिक्स हो, ज्योग्राफी हो, तो ये सारे आर्ट्स में आ जाएंगे। हिंदी, इंग्लिश, ये सारे आर्ट्स के Subject हैं। ठीक है, तो अगर आप इन सब में से आपका Subject अच्छा है कोई भी, तो आप आर्ट्स लेके पढ़ सकते हैं। इसमें भी बहुत सारे स्कोप है। ठीक है, इसके बाद आते हैं कॉमर्स में। तो कॉमर्स लेके अगर आपको पढ़ना है तो आपको कॉमर्स में एक अलग ही जो है आप दुनिया में चले जाएंगे, जिसमें आपका 10th class में जो भी चीज़ें आपने पढ़ा हुआ होगा इससे आपको बहुत ज़्यादा डिफरेंट मिलेगा। उसमें आपको अकाउंट्स मिलेगा, बिजनेस मिलेगा, ठीक है, अकाउंट, तो ये सब सारी चीज़ें जो है आपको कॉमर्स में पढ़नी होगी। इसके बाद अगर हम साइंस में आते हैं तो आपको पता ही होगा, साइंस में मैथ्स लेके हम पढ़ सकते हैं, बायोलॉजी लेके पढ़ सकते हैं, फिजिक्स और केमिस्ट्री तो ये हम लोग का अनिवार्य है। ठीक है, साइंस में आपके पास ऑप्शंस है, या तो आप मैथ्स लेके पढ़ सकते हैं या फिर आप बायोलॉजी लेके पढ़ सकते हैं। अब यहाँ पे भी बहुत सारे स्टूडेंट्स का ये कमेंट्स था कि सर मैंने बेसिक मैथ्स लिया हुआ है तो मैं साइंस ले पाऊंगा या फिर नहीं। तो इसके लिए अभी तक CBSE के द्वारा कोई ऐसे ऑफिशियली नहीं बताया गया है, लेकिन जहाँ तक कि मुझे लगता है कि जिन्होंने भी बेसिक मैथ्स लिया हुआ है वे साइंस ले सकते हैं अगर वे मैथ्स के जगह बायोलॉजी लेते हैं। वैसे स्टूडेंट्स जो साइंस लेके 11th में पढ़ना चाहते हैं तो वे मैथ्स ना लेके वहाँ पे अगर बायोलॉजी ले तो मे बी बेसिक मैथ्स लेने वाले स्टूडेंट्स साइंस लेके पढ़ सकते हैं। अब ये आगे का प्रोसेस जानने के बाद ही पता चल पाएगा कि क्या है, हम ले पाएंगे या फिर नहीं ले पाएंगे। हालांकि इस चीज़ के बारे में अभी तक किसी तरह का कोई भी न्यूज़ नहीं है, लेकिन जैसे जैसे न्यूज़ आएगा मैं आप लोग को धीरे धीरे जो है प्रोवाइड कर दूंगा।
तो यहाँ पर भी मैंने आप लोग को ये बताया कि बेसिक मैथ्स अगर हम लिए हुए हैं तो आगे हम साइंस ले सकते हैं या फिर नहीं ले सकते हैं, ठीक है। आगे जो भी इंफॉर्मेशन मिलेगी आप लोग को मैं बताऊंगा। अब हम यह जानते हैं, जो कि कई सारे स्टूडेंट्स का कमेंट्स है कि सर मेरा साइंस एग्जाम बहुत ज़्यादा ख़राब गया है, मैं आगे साइंस लेके पढ़ना चाहता हूँ, तो मैं साइंस लेके पढ़ सकता हूँ या फिर नहीं पढ़ सकता हूँ। तो अगर आपका मार्क्स, ऐसे रूल है ये, अगर आपका मार्क्स 50 से कम आता है तो फिर आप जो है साइंस लेके आगे नहीं पढ़ सकते हैं। लेकिन अगर 50 से ज़्यादा आता है तो आप पढ़ सकते हैं। हालांकि किसी किसी स्कूल में 45 भी अलाउ कर देता है, यानी कि अगर आपका 45 नंबर भी है तो कई सारे ऐसे स्कूल्स हैं, चाहे वो CBSE हो या फिर किसी दूसरा बोर्ड हो, तो वहाँ पे अलाउ कर दिया जाता है कि आप साइंस लेके पढ़ सकते हैं, ठीक है। ये स्कूल पर निर्भर करता है, लेकिन कम से कम 50% अगर आपका, यानी कि साइंस में अगर 50 नंबर आता है तो आप साइंस लेके पढ़ सकते हैं। साइंस में कौन कौन सा Subject होगा, तो जैसे कि आपको मैंने जो मेन Subject है वो मैंने अभी आप लोगों को बता दिया है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, ठीक है। अगर आप मैथ लेना चाहते हैं तो, अगर मैथ्स अगर आप नहीं लेना चाहते हैं, और यानी कि अगर आपका स्टैंडर्ड मैथ्स है तो ही आप यहाँ पे ले भी पाएंगे, बेसिक मैथ्स है तो फिर आप नहीं ले पाएंगे, आपको बायोलॉजी लेना पड़ेगा। अब उसके लिए भी रूल आगे निकलता है कि नहीं निकलता है, आप ले सकते हैं नहीं, ये आगे पता चलेगा आपको, ठीक है। तो ये तो न्यूज़ हो गया। तो ये सारी चीज़ें थी जो कि आपके द्वारा पूछा गया था कमेंट बॉक्स में। और भी अगर कोई क्वेश्चंस होगा तो आप हमसे कर सकते हैं। अगले वीडियो में मैं आप लोग के लिए मैथ्स का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ बताने वाला हूँ, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। Thank you.